नमस्कार, प्रदेश के नंबर 1 और सबसे भरोसेमंद news channel India news Haryana में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अतुल प्रताप सिंह। हरियाणा वो प्रदेश है जहां से बेटियों के लिए देश की सबसे बड़ी मुहिम बेटी पढाओ बेटी बचाओ की शुरुआत हुई। हरियाणा वो प्रदेश है जिसे कभी लिंगानुपात के लिए बदनामी के तौर पर पहचाना जाता था, लेकिन हाल फिलहाल के आंकड़े जो कि सरकार पेश कर रही है उसके मुताबिक हालात सुधर रहे। लेकिन एक सवाल अभी भी जस का तस बना है, वो है बेटियों की सुरक्षा का सवाल। पिछले दिनों ही रेवाड़ी के दो गांव की करीब 50 छात्राओं ने स्कूल के रास्ते में होने वाली छेड़खानी से आजिज आकर परेशान होकर स्कूल जाना छोड़ दिया। मामले ने तूल पकड़ा और खुद सीएम ने इसमें हस्तक्षेप किया। लेकिन अब एक और ऐसा ही मामला सामने आया बल्लभगढ़ से। यहां पर छात्रा तो एक ही है लेकिन परेशानी वैसी ही है और गंभीर है। छात्रा 10वीं में पढ़ती है लेकिन मनचलों के दबाव के चलते उसको पढ़ाई छोड़कर घर बैठने पर मजबूर होना पड़ा। उधर कालावली में एक ऐसी बेटी की दर्दनाक कहानी सामने आई जिसे 3 साल पहले घर में अगवा किया गया, घर से अगवा किया गया, अब तक 4 बार उसे बेचा गया। इस मुद्दे पर राजनीतिक बहस भी हो चुकी है, सरकारें तमाम कोशिशें कर चुकी हैं, लेकिन लाख दावों के बावजूद आज भी सवाल वही कि आखिर बेटियों पर जुल्म क्यों और कब रुकेगी महिलाओं के खिलाफ हिंसा। तो स्कूल जाने से आखिर डर लग रहा तो प्रशासन के दावों को आखिर हम क्या कहें। ये तमाम ऐसे सवाल हैं जिस पर हम करेंगे चर्चा। तो INDIA NEWS HARYANA का यह सवाल है कि आखिर बेटियों पर जुल्म क्यों और कब तक होता रहेगा। वहां पर जहां से इतनी बड़ी योजना की शुरुआत हुई, हालात सुधरने का दावा हुआ, कब रुकेगी महिलाओं के खिलाफ हिंसा? स्कूल जाने से डर लगे तो प्रशासन के दावों को आखिर हम क्या कहें। इसके पहले भी ऐसे मामले आए, हस्तक्षेप हुआ, कार्रवाई हुई, लेकिन फिर भी हालात बदले नहीं। ना तो समाज का नजरिया बदला और ना ही जो कानून का इकबाल है उसकी बुलंदी दिखाई देती है, क्योंकि घटना होने के बाद बेटी तो मजबूरी में घर बैठती है, बेटी बेची जाती है, लेकिन कानून के रखवाले न जाने किस ग्रह पर इस वक्त काम कर रहे हैं। बल्लभगढ़ में एक बेटी की परेशानी है कि उसे एक मंचला लगातार साल भर से परेशान कर रहा था। बच्ची ने आरोपी के डर से अब स्कूल जाना बंद कर दिया तो आरोपी घर तक भी पहुंच गया। परिवार वालों ने विरोध किया तो सबको जमकर पीटा गया। हालांकि पुलिस ने आरोपी को अब गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन सवाल यह कि आखिर बेटियों की सुरक्षा का क्या होगा, कैसे होगा। उधर कालावली से एक बेटी 3 साल बाद अपने परिवार वालों से मिल सकी है। दरअसल युवती को दिल्ली से अगवा किया गया, फिर अलग अलग जगहों पर 4 बार बेचा गया उसकी शादी के नाम पर। हालांकि वो अब अपने परिवार के पास है, लेकिन उसकी गोद में एक बच्चा है, वो गर्भवती भी है।
उसके पास पति और परिवार के नाम पर 4 बार की धोखाधड़ी, ये उसकी पूंजी है। सवाल इस बात का कि मामला कई बार सुर्खियों में आया, लेकिन फिर भी ना तो बेटी को न्याय मिल पाया और ना ही वो 4 लोग जिनको बेचा गया उनके बारे में कोई जानकारी, कार्रवाई, और ना ही उन लोग जो कि उसके पीछे के रैकेट के थे उन पर कोई दबाव या फिर उन्होंने किसी और बेटी को तो अगवा नहीं कर लिया, इसके बारे में भी कोई जानकारी नहीं। यानी धंधा ऐसे ही चल रहा, रैकेट ऐसे ही चल रहा, जिनको अपराध करना है वो अपराध कर रहे, लेकिन पुलिस शायद इस पर लगाम नहीं लगा पा रही।
सर ये लड़का मुझे ना सालों से परेशान करता आ रहा है, मुझ पे ज़बरदस्ती अपना दबाव बना रहा है।
क्या नाम है लड़के का?
लड़के का नाम जॉनी है और ये मेरे को ज़बरदस्ती अपने फ्रेंडशिप सर्किल में लेना चाहता है। जब मैंने मना किया ये मेरे पे अपना दबदबा बना रहा है और साथ ही साथ अपने दोस्तों को लाकर ज़बरदस्ती वो अपने भाभी भाभी कहलवाता है। जब मैंने इसका विरोध किया तो ये उल्टा मेरे पे हाथ तपाई करने लग गया और मेरे को पढ़ने पे ये बिल्कुल भी पढ़ने नहीं देता। स्कूल जाते टाइम भी खूब परेशान करता है, स्कूल के आते टाइम भी परेशान करता है। घर के बाहर खड़ा होकर तेज तेज से चिल्लाता है, घर से बाहर नहीं निकलने देता मुझे।
सर वो हमारी लड़की को ना साल भर से छेड़ता था, तो मैंने चुप लगा रखी थी, है ना, और हमने पुलिस में भी दर्ज न करवाए थे। और कल हमारी लड़की जा रही थी, उन्होंने बुरी तरह से मेरी लड़की को छेड़ा और मारा।
जी हां, तो सुन लिया आपने दोनों ही दास्तानें, किस तरीके से एक बेटी एक साल से दबंगई से, छेड़खानी से परेशान थी और आखिरकार वो अब इस वक्त अपने घर में कैद होने को मजबूर हो गई है और उसके परिवार वाले भी इतने सक्षम नहीं, क्योंकि उन्होंने पुलिस से गुहार लगाई तो मदद नहीं मिली, तो आखिर उनके पास भी विकल्प क्या होगा। और दूसरी बार एक बेटी 4 बार अलग अलग जगहों पर अगवा करने के बाद बेची जाती है, उसके साथ लगातार दुष्कृत्य किया जाता है। अब उसके गर्भ में भी एक बच्चा है, गोद में भी एक बच्चा है। अब सवाल इस बात का कि आखिर वो किससे न्याय की उम्मीद करे और कैसे ये सारी चीजें लगातार हो रही हैं, लेकिन फिर भी बेटियों को सुरक्षा मिल नहीं पा रही। पुलिस की जिम्मेदारी होती है, महिला पुलिस की व्यवस्था भी कर दी गई है, उसके अलावा अलग अलग तंत्र भी काम करते हैं, लेकिन एक बेटी के साथ इस तरीके का व्यवहार कई बार होता है, फिर भी आज वो अपने आप को बेबस महसूस कर रही है। और चलिए हमारे साथ कुछ मेहमान हैं, उनसे मैं आपको तारुफ कराता हूं। चर्चा में हम आगे बढ़ते हैं। मेरे साथ इस वक्त दिल्ली स्टूडियो में रेणु भाटिया जी जुड़ रही हैं, बहुत स्वागत है बीजेपी की तरफ से रेणु जी आपका। मेरे साथ गुरुग्राम से सुमन दहिया जी उपाध्यक्ष हैं हरियाणा महिला आयोग की, वो भी जुड़ चुकी हैं, बहुत स्वागत है सुमन जी आपका। और पूनम भटनागर सामाजिक कार्यकर्ता हमारे साथ हैं, बहुत स्वागत है पूनम भटनागर आपका भी। सबसे पहले रेणु भाटिया जी आपसे ही पूछूंगा, आपकी योजना, आपकी जगह, आपकी सत्ता केंद्र में भी और प्रदेश में भी, और ऐसी घटनाएं, इसके पहले भी मामला सामने आया था, पहले उसी घटना का जिक्र कर लें जहां पर एक बेटी 1 साल से परेशान थी और अब पढ़ाई छोड़कर घर में कैद है। कैसे पढ़ेंगी, कैसे बढ़ेंगी?
देखिए अतुल, जो भारतीय जनता पार्टी की या इस सरकार की केंद्रीय स्तर पर या प्रादेशिक स्तरों पर योजनाएं हैं वो अपनी जगह एक बहुत अहम योजनाएं हैं। और जहां सवाल आता है कि बेटियों को किस तरह से तंग किया जा रहा है, आज भी बेटियों की इस तरह से छेड़खानी से उनको परेशानियां होती हैं, ये विषय एक मानसिक दुर्बलता का या मानसिक रूप से बीमार होने का विषय है। <clears throat> क्योंकि जो लोग इस तरह की बातें बेटियों के साथ करते हैं उन लोगों को किसी भी स्कीम से या किसी चीज़ से मतलब नहीं होता। उनका जो एक उनकी मानसिक बीमारी है वो उस पीड़न के अनुसार ही लड़कियों को तंग करते हैं। परंतु इसका जो हल है वो सख्ताई है। जितनी अधिक से अधिक सख्ताई इनके साथ हो सके। जैसे बल्लभगढ़ की इस बेटी को परेशान किया गया, मैंने स्वयं भी बात की वहाँ की विमेन सेल से और क्षेत्र के SHO से, तो उन्होंने बताया कि हमने उस लड़के को गिरफ्तार भी किया है और पूछताछ की है और जो भी धारा बनती है, जो उचित कार्रवाई है उसके खिलाफ वो कार्रवाई करके उसे बंद किया है।
ठीक है।
तो कहने का अभिप्राय ये है कि इस तरह के जो मनचले हैं उनकी मानसिक स्तर को बढ़ाने की आवश्यकता है, जो कई बार हम लोग लीगल काउंसलिंग के माध्यम से करते हैं, मेंटल रिलैक्सेशन, मेंटल स्टडी उनको देते हैं, तो ये सारी बातें हम कर रहे हैं।
नहीं, ये सब इनके ऊपर आएगा नहीं, इसका असर होगा नहीं, मैं बता दे रहा हूं।
परंतु बिल्कुल देखिए, प्रयास करना आवश्यक है।
मेरा सवाल ये, आपने एक शब्द का प्रयोग किया, मानसिक दुर्बलता। मैंने मान लिया कि ऐसे लोग विक्षिप्त हैं, मानसिक तौर पर दुर्बल हैं और समाज के अंदर गंदगी फैलाने का काम करते हैं। मेरा सवाल यह है, पुलिस भी दुर्बल है क्या? एक साल से बेटी प्रताड़ित हो रही थी, शिकायत भी मिल रही थी, परेशानी भी पता थी, पुलिस क्या कर रही थी? उसकी कौन सी दुर्बलता है?
देखिए, जो मैंने पता किया उस बेटी ने बहुत समय तक इस बात को बताया नहीं। शायद लड़कियों का एक स्वभाव होता है कि उनके साथ अगर कोई हेरासमेंट हो रही है तो वो थोड़ा सा चुप रहती हैं, दबी रहती हैं, या एक बेटी का, महिला का स्वभाव ये होता है, पहले कोशिश करती है कि अपने तरीके से वो संभल जाए या अपने आप को खुद बचाने। परंतु जो मुझे पता लगा, जब उसका लड़के का व्यवहार और अधिक बुरा होने लगा तो उसने घर, हाँ, तब उसने घर पे ये बात बताई कि ये लड़का मुझे इस तरह से परेशान कर रहा है।
घर तक जब पहुंच गया।
तो ये एक नॉर्मल महिलाओं के साथ, बेटियों के साथ बात है, वो थोड़ा सा उम्र के हिसाब से कम बताती है।
ठीक है, नॉर्मल प्रक्रिया है। अच्छा, घर पहुंचकर घर वालों को भी पीट दिया, इतना दबंग था, तो पुलिस का इकबाल कहाँ है?
परंतु जब उसने घर, बिल्कुल उसने बहुत ही, बिल्कुल अतुल, उसने बहुत गलत और हल्की हरकत करी है, जिसका पुलिस ने उसे अरेस्ट करके उसको जहां उसकी जगह है वो पहुंचाया।
उसकी दुर्बलता फिर तो जाहिर होती है। नहीं, आपकी सरकार में तो पुलिस की व्यवस्था को दुरुस्त किया गया है, महिला थाने भी है, तो खौफ तो बढ़ना चाहिए।
और
ऐसे लोगों पर कोई खौफ नहीं है।
बिल्कुल देखिए, उससे इसी
मेरा सवाल यह है, मैं नहीं कहता किसी की भी सरकार हो, ऐसी घटनाएं होती हैं नहीं होती हैं, तमाम तरह की बातें। जो आपने कोशिश की थी, आपने आंकड़ा दिया कि लिंगानुपात में सुधार, हमने स्वीकार किया, अच्छी बात है और होना चाहिए, लेकिन पुलिस में सुधार, पुलिस की व्यवस्था में सुधार कैसे होगा? आखिर महिला थानों का कॉन्सेप्ट कर क्या रहा है? क्यों आखिर ऐसे लोगों पर इसका असर नहीं है? ये दबंगई का आलम क्यों? इतना विकल्प उनके पास कैसे है?
अतुल बहुत चेंज है। महिला थाने बनने के बाद जितने भी इस तरह के केसेस आए हैं उनकी जो संख्या है बहुत कम हुई है। मतलब जो ये छेड़छाड़ और इस तरह की बदतमीजियां हो रही थी उनकी संख्या कम हुई है, डेफिनेटली ख़त्म नहीं हुई है। और इस तरह के मनचले आते रहेंगे और इस तरह की हरकत अगर करेंगे तो उनको सज़ा मिलेगी और जो उनके साथ व्यवहार होना चाहिए, निश्चित तौर पे वो व्यवहार उनके साथ होगा।
ठीक है, चलिए मैं दूसरे मेहमानों के पास जाता हूं।
परंतु हम
मैं चाहूंगा सुमन दहिया जी, आप बताइए क्या कर रहा है मैडम महिला आयोग? ऐसी घटना हो रही है, पता ही नहीं चल पा रहा है, मीडिया सिर्फ बताएगा।
बिल्कुल, घटनाएं जो हैं मैं ये कहूंगी कि कम नहीं हुई हैं, लेकिन जो आप घटना की बात कर रहे हैं उसमें जो मुझे साफ साफ दिखाई दे रहा है कि इसमें पुलिस अधिकारियों का सरासर इसमें कोई कार्रवाई नहीं की गई है और उन्होंने इसमें कोताही बरती है। जैसा कि आज ये मामला मेरे सामने आया है तो इसमें हम पुलिस अधिकारियों को मैं आपके माध्यम से ये कहना चाहूंगी कि वो इस बात को छोड़ दे कि कोई इस बात की इंक्वायरी नहीं करेगा या पुलिस अधिकारियों पे एक्शन नहीं लिया जाएगा, ऐसा नहीं है। आज जो है जिस पर्पस से हमने महिला थाने बनाए थे वो पर्पस जो है मुझे कम सॉल्व होता दिखाई दे रहा है। बहुत सारी शिकायतें महिला SHOs की और ऑफिसर्स की, महिला थानों के बारे में शिकायतें महिला आयोग में बहुत ज्यादा है। जहां तक बात हो चुकी, कईयों पर तो हमने एक्शन भी लिया है। तो मैं ये कहना चाहूंगी INDIA NEWS के माध्यम से कि आप जो अधिकारी इन थानों में बैठे हैं वो अपनी ड्यूटीज का, अपने कर्तव्य का मतलब समझे कि महिला थाने अलग से क्यों बनाए गए हैं। जब तक ये ड्यूटीज अपने आप में वो नहीं सोचेंगे, नहीं समझेंगे, तब तक ये जो है बहुत बड़ी समस्या हमारे सामने है। और खासतौर से महिलाओं की ये शिकायतें आना कि पुलिस ने हमारी नहीं सुनी, ये बेहद शर्मनाक है। इसके ऊपर महिला आयोग लगाम लगाने के लिए पूरे भरसक प्रयत्न कर रहा है और उसके एवज में आगे कार्रवाई और काफी एक्शन टेकन रिपोर्ट्स मंगाई गई हैं और हमने एक्शन लिया है कि हर विजिट जो है हम महिला थानों की जिस भी जिले में जाते हैं वहां पर अवश्य रखते हैं, ताकि उनके अंदर एक चीज ये प्रॉपर हो सके कि महिलाओं को न्याय मिला या नहीं मिला, क्या पुलिस प्रशासन अपनी कार्रवाई प्रॉपरली कर रहा है या नहीं कर रहा। तो मैं कहूंगी कि आपके माध्यम से हम इस अवश्य को, इस बात को पहुंचाना चाहेंगे कि पुलिस अधिकारी अपनी ड्यूटीज को प्रॉपरली करें, अदरवाइज उन पर यह भारी पड़ सकती है।
चलिए ठीक है, रेणु जी इसका जवाब आप देंगे। आप तो कहती हैं बहुत कुछ सुधर रहा है, सुमन जी ने कह दिया कुछ नहीं सुधर रहा है। इनफैक्ट बल्कि उन्होंने ये भी कह दिया कि जो महिला थाने आपने बनाए वहीं से बहुत सारी शिकायतों का पिटारा महिला आयोग में है,
देखिए, सुमन दहिया जी महिला आयोग को देख रही हैं, वो उनका सोचने का भी अपना नज़रिया और उनके काम करने का भी अपना नज़रिया हो सकता है, परंतु अगर हम सिर्फ कहने से बात नहीं बनेगी, आप आंकड़ों की दृष्टि अगर आप देखें तो पुलिस की सख्ताई से या जो इस तरह के मनचले केसेस हुए हैं उनकी संख्या कम इसलिए हुई है क्योंकि जितनी भी लड़कियां अगर इस तरह से प्रताड़ित होती थी पहले, वो अपने मन की बात कहीं रख नहीं पाती थी। इसी सोच के साथ माननीय मुख्यमंत्री जी ने इस चीज़ का आगाज़ किया कि अगर मैं इसीलिए आपको कह रही हूँ, सुमन जी का अपना परसेप्शन हो सकता है किसी सोच के साथ, मैं वही उसी बात को आपको कर रही हूँ कि कंपैरिजन अगर आप करें तो जब से महिला थाने खुले हैं हर महिला मेंटली इंडिपेंडेंट फील करती है अपनी परेशानी को बताने में।
तो वहीं से शिकायतें आ गई। सुमन जी तो कह रही है महिला थानों की ही शिकायत मिल रही है। नहीं, उन्होंने कहा कि उनके पास आंकड़े हैं, शिकायतें आई हैं उनके पास।
तो ये एक बहुत बड़ा स्टेप है जिस वजह से तुरंत प्रभाव से कोई इस तरह की हरकत होती है पकड़े जाते हैं।
अभी तो आप कह रही थी कि ऐसा, हाँ,
और आंकड़ों की जो आप बात कर रहे हैं या जो सुमन जी कह रही हैं पुलिस ये कम नहीं हुए हैं, तो मुझे लगता है सुमन जी थोड़ा सा बहुत, वैसे तो बहुत समझदार भी हैं, इंटेलिजेंट वुमेन हैं, पर थोड़ा सा अपने आप को करेक्ट करें। कंपैरिजन विमेन थाने खुलने के बाद महिलाओं की जो जागृति उनमें आई है या अपनी बात को रखने की क्षमता उनमें पैदा हुई है, उससे वो कम हुआ है।
नहीं तो सुमन जी आखिर ऐसा क्यों कह रही है? मैं ये सवाल, मैं ऐसा क्यों कह रही हूं कि ऐसा नहीं हुआ है?
और बाकी महिला आयोग है, वो स्वयं देखती है महिला आयोग को, उन्होंने कितना कम किया, कितना उनकी वजह से हुआ, ये वो भी सोच थोड़ा सा।
तो सुमन जी ऐसा क्यों कह रही हैं? इसके पीछे कोई वजह तो होगी ना, वो ऐसा क्यों कह रही हैं? सुमन जी बताइए, आप ऐसा क्यों कह रही हैं कि आंकड़ों में कमी नहीं आई है बल्कि बढ़ गए आंकड़े, बल्कि SHOs जो महिलाएं हैं उनके खिलाफ ही शिकायतें मिल रही हैं, थानों के खिलाफ ही शिकायतें मिल रही हैं?
सबसे पहले तो रेणु जी की बात को कहूंगी कि वो मुझे करेक्ट होने की बात कर रहे हैं। मैं ये कहूंगी कि ये मुझे करेक्ट की बात नहीं कि मैं करेक्ट हूं या ना हूं, ये महिला आयोग में लिखित शिकायतें हैं और जिनका पूरा डाटा रेणु जी को मिल जाएगा, अगर इन्हें चाहिए तो ये हम इनके पास भिजवा देंगे।
डाटा मेरे पास भी है सुमन जी, डाटा तो मेरे पास भी है।
ऐसी हर महिला थानों की शिकायतें हमारे सामने आ रही है।
कर एक मिनट, मैं आपको बीच में थोड़ा सा रोकूंगी जरूर, बाय रिक्वेस्ट मैं रोकूंगी आपको।
इसमें हमें कोई ये चीज नहीं देखनी है कि हम यहाँ पर ये इस बात पे बहस नहीं कर रहे हैं कि मैं आपको बीइंग किसी पार्टी के नाते से कह रही हूँ, ऐसा नहीं है।
मैंने जो आपको करेक्ट होने की बात इसीलिए मैंने कहा ये सब्जेक्ट पार्टी वाला है ही नहीं।
बीइंग महिला आयोग के उपाध्यक्ष के नाते से जो हम समस्याएं देख रहे हैं, महिलाओं को जब न्याय नहीं मिलता है, जब हमें वहां जाना पड़ता है, महिला आयोग को दौरे करने की आवश्यकता पड़ जाती है, तो ये समझिए कि वहां पर कुछ कमी है तभी जाया जाता है। अदरवाइज हर जगह जाने के लिए, हर जगह घूमने के लिए इतना समय किसी के पास नहीं होता। शायद हम जब विजिट करते हैं, उसके अलावा अगर ऑफिस में 50 शिकायतें सुनते हैं तो उसमें बहुत फर्क होता है। और कमीशन को कमीशन की वजह से बोल रही हूँ मैं, इसमें कोई बहस का मुद्दा नहीं बना रही हूँ।
ठीक है, ठीक है, बहुत संक्षेप में रेणु जी, बहुत संक्षेप में, बहुत 2 मिनट नहीं, बहुत संक्षेप में।
अतुल मैं दो मिनट सुमन जी की इस बात का जवाब दूंगी। सुमन, मैंने आपको करेक्ट करने का जो विषय रखा वो इसलिए रखा कि जब से महिला थाने खुले हैं, जो महिलाओं की प्रॉब्लम्स थी वो इंडिपेंडेंट हो गई बात बोलने को, तो वो रेशो कम हुआ है।
हाँ,
और दूसरा फिर महिला आयोग आप देख रही हैं, तो मुझे लगता है कि आपके क्या, आप नहीं जिम्मेदारी नहीं, जिम्मेदारी हम सबकी है, पूरे समाज की, हर महिला की है, महिला होने के नाते मेरी भी है, परंतु जो महिला आयोग का भी फिर कैलिबर है, उस नाते भी तो कुछ इन्होंने काम किया होगा जो कम हुए हैं।
इनकी जिम्मेदारी, महिला आयोग सक्रिय नहीं है आपको लग रहा है रेणु जी?
अगर खुल के नहीं, अगर ये कह रही हैं कि कम नहीं हुआ, देखिए महिला ये जो कह रही हैं कम नहीं हुआ, उस नाते मैं इनसे पूछ रही हूँ कि आप भी तो सक्रिय हैं, आपने भी कुछ कम किए होंगे, कुछ समाज ने कम किए होंगे, कुछ पुलिस की सख्ताई से कम हुए हैं, कुछ महिला थाने खुलकर महिला अपनी बात कह सकती है उस नाते कम हुए हैं।
खुलकर बोलिए ना, नहीं खुलकर बोलिए, महिला आयोग सक्रिय है कि नहीं है? इन लोगों की जो असल में होनी चाहिए प्राथमिकता वो दिख रही है कि नहीं दिख रही?
तो ऑल टुगेदर ये एक सोशल विषय है, पॉलिटिकल विषय नहीं है, टोटल मिला के कम हुए हैं।
ठीक है, चलिए ठीक है, सोशल विषय है तो फिर हम जाते हैं पूनम जी के पास। पूनम भटनागर जी, दोनों लोगों का आपने सुन लिया, दोनों लोग एक दूसरे को जो है बहुत अच्छे से समझा रहे हैं कि हमें क्या क्या करना चाहिए, महिला आयोग को क्या करना चाहिए, उनको क्या करना चाहिए, हो तो नहीं रहा है। एक बच्ची फिर से 1 साल से प्रताड़ित है और घर के अंदर कैद है, परिवार तक पहुंच गया, परिवार वालों को पीट दिया उस मनचले ने, तो पुलिस, महिला पुलिस, इसका क्या मतलब, महिला आयोग का क्या मतलब? कोई खौफ है, कोई ढांचा है, दिखाई देता है?
देखिए अतुल जी, मैं तो एक बात मानती हूँ, अगर पुलिस थाने नहीं होते तो क्या हम अनसेफ हो जाते? क्या हमारी कोई जिम्मेवारी नहीं? आज आसपास के समाज की कोई जिम्मेवारी नहीं? अगर ये लड़की इतनी प्रताड़ित हो रही थी तो क्या आसपास के जो रहने वाले लोग थे क्या उनकी जिम्मेवारी नहीं थी कि जाकर उनको देखते? रही बात जो सुमन जी कह रही हैं कि बहुत सारे केसेस हमारे पास आए, महिला थानों के भी आए, तो इनको उस चीज को सॉल्व करना चाहिए था ना। देखिए, कमीशन का मतलब ये होता है कि आप कमीशन में प्रॉब्लम्स के साथ साथ अगर थाने वाले भी काम नहीं कर रहे तो आप उनको सबक कैसे सिखा रहे हैं? उनको सबक सिखाना बहुत जरूरी है। और अगर आपके पास आंकड़े हैं, उन आंकड़ों को आप प्रस्तुत करके आप सीएम के पास जाइए कि फला थाना काम नहीं कर रहा या फला महिला थाना काम नहीं कर रहा। अगर आप वो प्रस्तुति नहीं कर सकते हैं तो इसका मतलब कहीं ना कहीं फेलियर आप भी हैं। तो बहुत जरूरी है कमीशन भी काम करे, समाज भी काम करे, पॉलिटिकल पार्टीज भी काम करे। ये महिलाओं का मुद्दा है, कोई ये मुद्दा ऐसा नहीं है जिसको हम गोलमोल कर जाएं। 50% महिलाएं हैं इस हिंदुस्तान में, और अगर उसकी जिम्मेवारी हम सब नहीं ले सकते तो बेकार है फिर हिंदुस्तान किस बात के लिए। तो बहुत जरूरी है कि हम सबका पार्टिसिपेशन है और हम सबका रोल बनता है। और साथ साथ ये जो एक दूसरे के ऊपर हम आरोप लगा देते हैं, प्रत्यारोप लगा देते हैं, ये नहीं होना चाहिए। हमें ये देखना है हम किस तरीके से इस पूरी व्यवस्था को दुरुस्त कर सकते हैं, किसमें किसकी भूमिका ज्यादा हो सकती है। अगर मेरी जिम्मेवारी एज ए कमिश्नर कमीशन में है तो मैं वो करूं, अगर मेरी एज ए सोशल एक्टिविस्ट है तो मैं वो करूं। जब हम सब लोग मिलकर काम करेंगे तो मैं समझती हूँ कहीं ना कहीं समस्याएं सॉल्व होती हैं। और पहले से भी अगर देखा जाए, मैं आपको बताऊं, कांग्रेस के राज में कोई कंपैरिजन की बात इसलिए मैं कर रही हूं कि हम लोग डिबेटिंग नहीं करते थे। आज इन इश्यूज को लेकर हम डिबेट करते हैं, हम उन मुद्दों को उठाते हैं, क्योंकि हम आज उस चीज को लेकर बहुत ज्यादा चिंतित हैं। जब चिंता होती है जब ही सामने खुलकर हम बोलते हैं। तो इसमें जरूरी है कि हम सब लोग पार्टिसिपेट करें और कोशिश करें कि किस तरीके से इस तरह महिलाओं को हम सेव कर सकते हैं, किस तरीके से बचाया जा सकता है, महिला थानों में जाकर हम क्या योगदान दे सकते हैं, तो ये जरूरी है।
ठीक है, चलिए, समाज की जिम्मेदारी है, आयोग की जिम्मेदारी है, उसके साथ साथ पॉलिटिकल पार्टीज की जिम्मेदारी है, सरकार की जिम्मेदारी है, सबकी जिम्मेदारी है, लेकिन जिम्मेदारी निभ नहीं रही। सवाल इसी बात का। एक छोटा सा ब्रेक ले लेता हूं, उसके बाद रंजीता जी अपनी जिम्मेदारी निभाएंगी कांग्रेस की तरफ से और कुसुम सेरवाल जी जिम्मेदारी निभाएंगी इनेलो की तरफ से। छोटा सा ब्रेक, जल्द।
चलिए ब्रेक से हम आगे बढ़ते हैं। हमारे साथ चंडीगढ़ से भी मेहमान बहुत जल्द जुड़ जाएंगे, लेकिन उसके पहले तमाम मेहमान जो उसके पास जाते हैं। सीधे तौर पर रेणु भाटिया जी बताइए, सवाल बहुत सारे, महिला आयोग आप पर आरोप लगा रहा है, सरकार पुलिस पर तमाम तरह की चीजें, घटनाएं, दो घटनाओं का हम जिक्र यहां पर कर रहे हैं। एक तरफ एक बल्लभगढ़ की घटना सामने आती है और दूसरी तरफ कालावली की। कालावली का जो मसला है, एक बेटी 4 बार अगवा करने के बाद अलग अलग जगहों पर बेची जाती है, गर्भ में एक बच्चा और एक गोद में बच्चा। राजनीतिक तौर पर भी इस पर चर्चाएं हो चुकी हैं, कार्रवाई की बात हो चुकी है, तमाम बातें, लेकिन फिर भी ये स्थिति बनी हुई है। दोनों घटनाओं को क्लब करके देखें, इसमें मैं कहता हूं कि समाज की भी पूरी जिम्मेदारी है, लेकिन पुलिस का इकबाल नहीं दिखता। भले सरकार की मंशा नेक हो, थाने की मंशा नेक हो, लेकिन इकबाल नहीं होगा तो व्यवस्था बदलेगी नहीं। इसको लेकर अभी इन तमाम चीजों पर मॉनिटरिंग कहां हो रही है? ये तो जब मुद्दे सामने आते हैं तो हम बैठ जाते हैं चर्चा करने, प्रॉपर मॉनिटरिंग किस स्तर पर हो रही है?
देखिए अतुल, अभी मैं पूनम की बात सुन रही थी, उसकी बात से मैं बहुत अच्छी तरह से सहमत हूँ, क्योंकि उसने सोशल बात की कि ये केवल सरकार का, पुलिस का, महिला आयोग का या इन सब का वो नहीं है, ये हम सबकी जिम्मेदारी है। परंतु जो जो महकमे जिस जिम्मेदारी के लिए लगाए गए हैं उनको अपनी अपनी जिम्मेदारी निभानी चाहिए।
तो वो निभा रहे हैं।
ये बिल्कुल ठीक बात है। सरकार की जिम्मेदारी, सरकार ने एक प्रयास शुरू किया कि इस तरह से अगर बेटियों को हम उनको बेटी को बचा सकते हैं तो एक प्रयास मेडिकल सेक्टर की तरफ हमें बढ़ाना चाहिए कि बेटियों का <clears throat> देखिए, सरकार ने पूरा प्रयास किया और प्रयास सफल रहा।
प्रयास को पलीता कौन लगा रहा है?
आप ये देखिए, पहले 1000 पर 600 आंकड़ा आया, 500 भी आया, 700 भी आया और अब 960, 970 और एक दो स्थानों पर तो 1000 भी पार किया। तो that means सरकार ने जो प्रयास किया था वो कहीं ना कहीं सफल हो रहा है और लोग अंडरस्टैंड कर रहे हैं, सफल सोच रहे हैं।
ठीक है।
महिला थानों की अगर बात करें तो मेरा स्वयं का पैशन भी है और मेरी जिम्मेदारी भी है पार्टी के नाते। कई महिला थाने विजिट किए जहां मैं देखा, बीच में करनाल जाने का मौका हुआ तो वहाँ की महिला SHO से मुलाकात हुई, लक्ष्मी से, तो मैंने ये सारी चीज़ें देखी।
आप लेकिन थोड़ी सी अलग है, आपका मतलब पैशन है महिला थाने जाना, जो है थाने जाना तो किसी का पैशन नहीं होता है, लेकिन आपने party के तौर पर, हाँ, जिम्मेदारी के तौर पर।
देखिए, पैशन इन the sense, party के नाते जो मेरी जिम्मेदारी थी उसको, वो मेरा पैशन है कि मैं कोई प्रॉब्लम है तो उसको मैं सॉल्व करूं।
<laughs> ठीक है, ठीक है, आपको पता होना चाहिए कि हाँ क्या हो रहा है, हमारी सरकार की योजना कैसे काम कर रही है।
हाँ, तो उसको मैं कैसे सॉल्व करूं, कहाँ कमी है, मैं सरकार को उस कमी का कैसे बता सकती हूँ, ये इसे पैशन, इसको मैंने पैशन के तौर पे इस्तेमाल किया तो वहां पर भी कमी दिखाई दी।
ठीक है, ठीक है। हाँ, कम से कम एक रिकॉर्ड आपके पास होना चाहिए आपको नहीं, ठीक है, मैं तो हंसी मजाक कर रहा था थोड़ा, ठीक है। चलिए, जिम्मेदारी की बात हो रही थी, दो मेहमान और जुड़ गए हैं, रंजीता जी भी हमारे साथ हैं, कुसुम जी भी हमारे साथ हैं, कांग्रेस और निर्दलीय की तरफ से दोनों मेहमान हैं, बहुत स्वागत है आप लोगों का। जिम्मेदारी निभाइए रंजीता जी, आप भी कांग्रेस की तरफ से।
देखिए अतुल, अभी हम ही पैच हुए हैं और काफी देर से हम प्रवचन सुन रहे थे कि आंकड़े दुरुस्त हुए हैं, आगे से कमी आई है आंकड़ों में।
किसका प्रवचन?
मैं थोड़ा सा इसको दुरुस्त करना चाहूंगी।
सुमन दहिया जी का कि रेणु भाटिया जी का कि भटनागर जी का?
रेणु जी मेरी बड़ी बहन है, पर नहीं, जो फिगर्स एंड फैक्ट्स इस चैनल पे बैठकर बताई जा रही हैं वो सरासर गलत हैं।
ये भी क्लियर कर दीजिए। हाँ। हम्म
ये कह रही है कि आगे से आंकड़ा कम हुआ है। मैं जानकारी के लिए बता दूं कि प्रतिदिन हरियाणा के अंदर 67 केस जो है वो पुलिस थानों के अंदर महिलाएं की छेड़छाड़ को लेकर दर्ज हो रहे हैं और सैकड़ों ऐसे हैं जो दर्ज ही नहीं हो पाते, कहीं ना कहीं गलियों के अंदर दबकर रह जाते हैं। आप इस मामले में भी देखेंगे और मामले का मैं आपको लेटेस्ट बताती हूँ।
यही विषय हमने,
खरखोदा का एक मामला है जिसके अंदर 3 लोगों की हत्या कर दी गई, 15 फायर किए गए और बिल्कुल पुलिस थाना सटके लगा हुआ है, क्योंकि उस महिला ने 4 साल पहले प्रेम विवाह कर लिया था, उसका बदला पूरे प्लानिंग के तौर लिया गया और उसके बाद आज तक कोई भी गिरफ्तारी नहीं हुई है। और इनका कहना है कि इन्होंने 4-4 कमेटियां गठित कर दी। तो पुलिस महकमे की धज्जियां तो तब उड़ती हैं कि कार्रवाई के नाम पर कुछ नहीं होता।
हम्म हम्म
महिला थाने हमने खोल रखे हैं, महिला थानों में मुझे रेणु जी बता दें पिछले 2 साल के अंदर कितनी महिलाओं पुलिस वालियों की रिक्रूटमेंट हुई है जिससे कि वो लोगों को,
रंजीता जी, आपने क्या कहा? 4 साल पहले प्रेम विवाह किया था रंजीता जी,
मैं इसका जवाब रंजीता जी जो
4 साल पहले प्रेम विवाह,
उस लड़की ने 4 साल पहले प्रेम विवाह
विवाह किया
हाँ, तो तब से
किया था, उसके
था,
विवाद चल रहा था, तब भी कुछ नहीं हुआ।
पास एक बेटा है और एक बेटे से वो प्रेग्नेंट थी।
अच्छा,
गोली लगने के बाद उसने एक बच्चे को जन्म दिया है और वो अभी भी पीजीआई में एडमिट है और उसके परिवार के 3 सदस्य हैं, उनको इकट्ठा उनका संस्कार किया गया है। मैं आपको अलग अलग ऐसे 100 इंसिडेंट बता दूंगी जो पिछले हफ्ते के अंदर ही महिलाओं के खिलाफ घटे हैं। कल ही महिला का एक शव जो है वो अर्धनग्न स्थिति के अंदर नहर में पाया गया है।
ठीक है,
आज सुरक्षा के नाम पर जीरो है बीजेपी सरकार और इनकी पुलिस वाले। आज हम बड़े बड़े सेमिनार्स करते हैं, बड़े बड़े बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के अभियान चलाते हैं, पर जमीनी हकीकत कुछ और है जनाब। आज महिलाएं, बच्चियां, बेटियां कोई भी सुरक्षित नहीं है।
कोई सुरक्षित नहीं है, ठीक है। इनका महिला थाना बेकार, इनकी कोशिश बेकार, इनकी योजना बेकार।
आपने जो दूसरा मामला भी बताया था कि लड़की,
मैं एक मिनट,
जो कांग्रेस के दौर में था वो सब सही था, लेकिन अब कुछ भी सही नहीं है। इनेलो का भी सुन लेते हैं, थोड़ा सा और पीछे जाते हैं, इनेलो की सत्ता के समय का सुनते हैं, नहीं इनेलो की भी सत्ता रही उस समय का सुनते हैं, वो आपके बारे में बताएंगी।
देखिए हमने जब इन्होंने महिला थाने खोले थे हमने बहुत अच्छा समर्थन किया था और इस चीज में हम इनके साथ थे, पर वहां पे अगर पुलिसकर्मी नहीं है तो ऐसे महिला थाने किस काम के?
बताइए शेरवाल जी, कुसुम जी, आऊंगा रंजीता जी आऊंगा, कुसुम जी।
अतुल जी, ये जो मुद्दे हैं हमारे बहुत ही संवेदनशील मुद्दे हैं जो हमारी बहन बेटियों से जुड़े हुए हैं। तो सबसे पहले तो मैं अपनी बेटियों के लिए कहना चाहूंगी कि ए बालिका ए बालिका।
बालिका वो बालिका दर्शन कराए बालिका, इसे कहते हैं बालिका। सृष्टि जगत को जो बढ़ाए उसे कहते हैं बालिका। प्रेम जगत की में परिभाषा पढ़ाए उसे कहते हैं बालिका। प्रभु को धरा पर खींच लाए उसे कहते हैं बालिका। लेकिन आज हमारे हरियाणा प्रदेश में हमारी बालिकाओं के साथ, हमारी बहन बेटियों के साथ इतने अन्याय अत्याचार हो रहे हैं। मैं एक सामाजिक बात करना चाह रही हूँ, मैं किसी पार्टी के बारे में या किसी के बारे में बात नहीं करना चाह रही हूँ। आज हमारी बेटियां जो हैं इतनी डरी हुई हैं, इतनी खौफनाक स्थिति हुई हुई है, आज हैवानियत जैसा माहौल है हमारे प्रदेश में। तो आज हमारी जैसे बहन बेटियां बहनें भी कह रही हैं कि हमने इतने थाने खोल दिए, इतना कुछ हो रहा है, लेकिन अतुल जी जब आज की घटनाएं देख लीजिए और पहले की घटनाएं देख लीजिए, आप भी देखेंगे कि पिछले आंकड़े जो थे वो क्या थे और आज के आंकड़े जो हैं वो क्या हैं।
आपके समय तो डरी नहीं थी, आपके समय तो घर में हत्या नहीं होती थी।
लेकिन आज जो ये घटनाएं हैं, आज जो बल्लभगढ़ की घटना है जिसके ऊपर ये चर्चा की जा रही है कि बेटी ने स्कूल जाना छोड़ दिया, लेकिन आप देखिए 5 मई की घटना है, उस घटना के ऊपर आज तक क्या हुआ?
आओ मैडम।
जो रेवाड़ी की घटना थी, सोमू गांव की घटना थी, कोतावलीपुरी की घटना थी, जहां पर 66 बच्चियों ने स्कूल जाना छोड़ दिया था। तो आप ये बताइए कि कहाँ पे सरकार ये कह रही है कि हम जो है आज बहन बेटियों की सुरक्षा की बात कर रही हैं। आज हर तरह की आज घटनाएं इस तरह की सामने आ रही हैं। यमुनानगर की घटना है, मेरे पास आंकड़े हैं जहां जहां इस तरह की घटनाएं हो रही हैं।
नहीं, सबके पास आंकड़े हैं, मेरे पास छोड़ के सबके पास आंकड़े हैं।
हमारी बहन बेटियां, हमारी जो बच्चियां हैं, उन्होंने स्कूल में तो आज हमारे को हम प्रदेश में एक ही नारा लगा रहे हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बेटी पढ़ाओ।
तो
कैसे बेटियां पढ़ेंगी जिन बेटियों ने स्कूल जाना ही बंद कर दिया है, तो उन बेटियों को कहाँ से शिक्षा दीक्षा मिलेगी? आज उन बेटियों को अन्याय अत्याचार इतने बढ़ गए हैं, किस तरह से उन बेटियों को संस्कार मिलेंगे? आज घर में बैठ के दुबक के बैठ गई हैं बच्चियां। आप बताइए, रेणु जी कह रही हैं कि हम तो पुलिस थानों में जाकर के दौरे कर रहे हैं, वहां पर देख रहे हैं कि केस कम हो गए हैं। तो आप बताइए इन बच्चियों को कहाँ पे मिल रहा है समाज में न्याय, कहाँ मिल रहा है?
ठीक है, रेणु जी से पूछ लेते हैं जल्दी से, उसके बाद फिर अगले सेगमेंट में हम बाकी मेहमानों के पास चलेंगे, दूसरे मुद्दे पर भी, यानी जो दूसरी घटना है उस पर भी हम चर्चा करेंगे। रेणु जी बताइए, आपके आने के बाद देखिए कितनी बदतर तस्वीर हो गई है, बेटियां बिल्कुल इस वक्त सहमी हुई हैं, डरी हुई हैं, निराश हैं, हताश हैं, या फिर मार दिया जा रहा।
देखिए अतुल, देखिए, मैं कुसुम जी की बात पे मुझे थोड़ा ताजुब भी हो रहा है और उनकी बात अजीब भी लग रही है, क्योंकि जब उन्होंने शुरुआत की तो उन्होंने कहा अपनी एक कविता के साथ और कहा कि मैं पॉलिटिकल नहीं होना चाहती, परंतु होते होते अल्टीमेटली पॉलिटिकल हो गई।
बालिका वो आदत होती है ना आप लोगों की, तो आदत है जो है वो सबकी है ना।
तो मैं अपनी सारी साथी बहनों से रिक्वेस्ट करूंगी कि ये बड़ा सेंसिटिव, वाकई बड़ा सेंसिटिव मुद्दा है, इसको हम सबको मिलके सॉल्व करना है।
हाँ,
लाछन लगाने से ये सोल्यूशन नहीं होगा।
नहीं निकलेगा।
दूसरी बात, जो बार बार विपक्षी पार्टियां बार बार एक मुझे इस चीज़ का एहसास कराने की कोशिश करें कि आंकड़े बदले नहीं, तो जो आंकड़े आप लोग, मेरी बात ना मानिएगा, आप चैनल के लोग जो आंकड़े लाते हैं कि 500 से 900 हो गए, 960 हो गए, तो ये बदलाव नहीं दिखा क्या? ये बदलाव है। और ये एक मिनट, Ranjeeta please,
रेणु अतुल जी, मुझे मैं दुरुस्त करने का मौका दीजिएगा एक आंकड़ों
नहीं, मुझे उम्मीद थी
Ranjeeta please,
पर ही।
आप बोलेंगी।
let me complete, you will get chance to talk. जो ये आंकड़े बदले हैं 500 से 800, 900, 1000 के करीब पहुंचने वाले हैं, तो क्या ये बदलाव नहीं है? क्या ये बेटी बचाओ का मिला जुला असर नहीं है?
अच्छी बात है, अच्छी बात है मैडम, लेकिन बच्ची बच गई, बच्ची गर्भ से तो बच गई, लेकिन आगे आने के बाद अगर ये स्थिति है, सवाल वो है ना।
तो मतलब कहीं हाँ, ठीक बात, ठीक बात, बिल्कुल ठीक बात, बिल्कुल ठीक बात। जब एक बच्ची को बचाने का प्रयास किया, 500 से आंकड़ा 700 और 800 और 900 तक पार करवाया गया, तो ये भी एक प्रयास था सरकार का।
ठीक है,
मैं बिल्कुल सरकार का नहीं कहूंगी, नहीं तो आप लोग कहोगे पॉलिटिकल।
अतुल प्लीज इसका मुझे जवाब देने
ये
हाँ, नहीं बिल्कुल,
का मौका दीजिए।
एक सबका मिला जुला योगदान था जिससे ये हुआ।
आप जवाब तो जरूर देंगे। हाँ ठीक है, सुन ले, अब सुनते हैं, अब बहुत संक्षेप में, हाँ बहुत संक्षेप में,
एक मिनट, छोटी सी बात, मैं अपनी बात कंप्लीट कर लूं। उसके बाद जो प्रदेश की सरकार ने या राज्य सरकार ने या केंद्र सरकार ने, एक मिनट रंजीता, एक मिनट, छोटी सी बात मेरी रहती है, Ranjeeta please please you'll get a chance to talk.
अतुल जी, जो मेरी बड़ी बहन रेणु जी बता रही हैं कि आंकड़े दुरुस्त हुए हैं, जो ये 500, 600, 700 और 800 कह रही हैं।
बहुत बहुत संक्षेप मैडम, मेरे पास
जो ये बेटी
चलो आप
वक्त कम है।
बचाने के बाद जो बेटियों के लिए इतनी स्कीम्स बनाई गई, बेटियों के लिए जो योजनाएं बनाई गई, क्या ये प्रयास नहीं है?
कंप्लीट कीजिए फिर मैं बोलती हूँ।
अगर आप एक विपक्षी दल होने के नाते समझते हैं कि बेटी को बचाना भी गलत था, बेटियों के लिए योजनाएं भी गलत थी, अगर आपको
रेणु जी, योजनाएं तो सब बनाते हैं, कोई लाडली बनाता है, कोई बेटी बचाओ बनाता है, योजनाओं का असर
रेणु
ऐसे
क्या, मेरा सवाल
जी,
लगता है, अगर
ये है। ठीक है, अब मैं
योजनाओं से
आपको
रोक रहा हूं, अब आपको
बच्चियां नहीं
ऐसे लगता है कि हमें
रोक रहा हूं, रेणु जी अब आपको रोक
बचेंगी,
ऐसे करना चाहिए,
रहा हूं।
ब्रांड
ठीक है, रंजीता जी
तो हम मानेंगे कि
एम्बेसडर बनाने से
सुनते हैं,
गलत है।
बच्चियां नहीं बचेंगी, वाहवाही लूटने से, अखबारों की सुर्खियों में आने से बच्चियां नहीं बचेंगी।
रेणु जी की बात खत्म हो गई, रंजीता जी आप बोलिए। हाँ
कैसे बचेंगी रंजीता,
सुनते हैं, सुनते हैं मैडम,
देख अतुल
आप बताएं, आप
सुनते हैं, सुनते
जी, जो रेणु जी कह रही हैं कि 500 से 600 हुई, 600 से 700 हुई, 700 से 800 हुई और आज 900 हो गई।
बताएं कैसे बचेंगी? क्या आप तसल्ली दी?
मैं बहन को दुरुस्त करना चाहूंगी कि कांग्रेस पार्टी के शासन में जो ये आंकड़ा था 881 था 1000 लड़कों के प्रति, जो कि बीजेपी के आने के बाद जरूर
हैं, सुनते हैं मैडम, प्लीज प्लीज। हाँ, अरे मैडम, कांग्रेस
फिर वही,
दुरुस्त हुआ है, पर इंक्रीज
बीजेपी इनेलो
मैंने इसीलिए
सिर्फ 6 का हुआ है।
पर चर्चा नहीं कर रहा हूं
कहा
जो
मैं, प्लीज आप
कांग्रेस बीजेपी मत कहिए रंजीता।
करनाल में आपके सीएम साहब का खुद का शहर है, उसमें आंकड़ा 500 था, जो आज भी वही है, उसमें कोई।
सभी मेहमान समझे इस बात को, मैं कांग्रेस बीजेपी इनेलो या किसी भी पार्टी पर चर्चा नहीं कर रहा हूं। मेरा सीधा सा सवाल है, आप लोग खुद महिलाएं हैं और उसके बावजूद आप लोग यहां पर भी राजनीति, एक भी घटना अगर आ रही है तो उसमें क्या हो सकता है, कितनी जल्दी हो सकता है और क्यों नहीं हुआ, इसका आप लोग जवाब दीजिए, इस पर चर्चा करिए।
हाँ, किस तरह से
कांग्रेस में ये आंकड़ा वो आंकड़ा, अरे ठीक है आपका आंकड़ा हमने मान लिया, हम कब कह रहे हैं नहीं मान रहे, आपने अच्छा किया, ये भी अच्छा कर रहे हैं, सब अच्छा कर रहे हैं, लेकिन अच्छा हो कहां रहा? सुमन दहिया जी, मेरा सवाल आपसे ये, महिला आयोग बहुत अच्छा काम करा, शिकायतों का पिटारा आपके पास है, कितनी शिकायतों का निपटारा आपने कर दिया? ये घटनाएं, चाहे बल्लभगढ़ की ये बेटी की घटना हो या फिर उसके बाद जो कालावली की एक दर्दनाक घटना है कि एक बेटी दिल्ली से अगवा होती है, 4 बार शादी के नाम पर बेचा जाता है और फिर आज उसके गर्भ में एक बच्चा और एक गोद में बच्चा है। ये चीजें और महिला आयोग इसको लेकर सिर्फ कहता है पुलिस पर कार्रवाई होगी, वो ये ना समझे। आप लोगों की भूमिका सक्रिय तौर पर क्यों नहीं दिखाई देती है? कितनी विजिटिंग आप लोग की होती है इन घटनाओं पर? अभी तक अपडेट आपने क्या कर दिया कि हाँ ये जो बल्लभगढ़ की घटना है इसमें आपने कितना अपनी तरफ से सक्रियता दिखा दी?
हाँ, अतुल जी, आपको मैं ये बताऊंगी सबसे पहले तो कि जब मैं यहाँ पर आई थी आज के कार्यक्रम में तो मुझे ये नहीं बताया गया था कि कोई रिकॉर्ड लाना है या घटनाओं के संक्षेप में लाना है।
अरे आपको याद होगा मैडम,
अरे ये तो
रही बात ये
आप तो थोड़ा
फिंगर से होना
है
बहुत बता दीजिए।
चाहिए।
कि महिला आयोग क्या कार्य कर रहा है।
ओहो
हाँ हाँ हाँ,
नहीं,
सुमन, आपको
ठीक है,
नहीं नहीं, मैं आपको ये
एक्सपीरियंस है।
सुनते हैं सुनते हैं सुनते हैं।
जरूर बताऊंगी कि महिला आयोग क्या कर रहा है ये पूरा हरियाणा जानता है। इसके लिए मेरे ख्याल से ये सब बताने की मुझे आवश्यकता नहीं होगी, क्योंकि जब महिला आयोग विजिट करता है तो थानों से अधिकारी जब इधर उधर भागने की कोशिश करते हैं या सामना करने से बचते हैं तो उससे भी हमें नजर आता है कि क्या हालत होती है। रही बात ये कि मैं सिर्फ ये बात कहूंगी कि महिला आयोग में जो मैं कहूंगी कि दरखास्तें जो हैं वो बढ़ रही हैं, एप्लीकेशंस जो महिलाओं की किसी को न्याय नहीं मिलता उसके लिए महिला आयोग है, और महिला आयोग में महिलाएं आती हैं तो उनके लिए डटकर न्याय दिलवा रहा है महिला आयोग। जिन महिलाओं को घर से बाहर निकाल के उनके माँ बाप के पास छोड़ दिया जिन लड़कों ने, उनको उनकी ससुराल तक पहुंचाने का काम वो खुद महिला आयोग कर रहा है। जहां पर पुलिस होनी चाहिए, जहां पर अधिकारी होने चाहिए, उन्हें जब कहा जाता है, जब विजिट दिखती है उससे पहले जब वो काम करने के लिए चलते हैं, तो मैं आपके माध्यम से सिर्फ ये कहना
सुमन दहिया जी, एक चीज और भी बता
एक
चाहूंगी कि जब
दीजिए कि
मिनट, एक
महिला आयोग
पिछले 2
एक एक
के जाने से काम
सालों में महिला
ये
जो
आयोग को सरकार की
सुनता हूँ।
होता है वो पहले
लीगल बात
क्या सहयोग मिला?
होना चाहिए, वो पहले ही तैयार होना चाहिए, और लड़की को और उस महिला को
महिला आयोग को तो पुलिस मिलती है इस सपोर्ट के लिए।
हाँ,
क्या चाहिए इसके लिए मैं कहूंगी कि महिला थानों के जो अधिकारी हैं उनकी ये शिकायतें हमारे पास नहीं आनी चाहिए कि जी पुलिस वाली SHO ने मुझे नहीं सुना या मेरे साथ बदतमीजी की या मेरी सुनवाई नहीं किया, अपोजिट पार्टी से मिल गई, ये शिकायतें गलत है। रही बात इंक्वायरी मैटर की, इंक्वायरी क्या करते हैं, उस इंक्वायरी में कमी पाई जाती है, उसके लिए महिला आयोग उसको प्रॉपर इंक्वायरी कराने में मदद करता है, उसकी पूरी मदद करता है।
ठीक है ठीक है ठीक है, मैं रोकूंगा आपको।
और इसके लिए आप भी जानते हैं, सभी जानते हैं, आज महिला आयोग ही सिर्फ सक्रिय है और कुछ नजर नहीं आ रहा।
रंजीता जी कुछ कह रही थी, उनको सुन लूं, फिर कुसुम जी के पास जाऊंगा, पूनम भटनागर जी के पास जाऊंगा। ठीक है मैडम, ठीक है, बहुत धमक धमक के साथ महिला आयोग काम कर रहा है, मैं समझ गया। रंजीता जी कुछ कह रही थी आप?
मैं ये कह रही थी सुमन दहिया जी को कि काइंडली महिला आयोग के कामों के साथ ये भी बता दें कि पिछले 2 वर्षों के अंदर महिला आयोग को सरकार की तरफ से क्या सहयोग मिला है।
हाँ,
ये अपने अन्याय के लिए, अपनी सीट के लिए तो अब तक कोर्ट के जरिए के चक्कर काट रहे थे, सरकार इनको काम ही नहीं करने दे रही थी, ठीक है ना।
खुद ही पीड़ित है, ये खुद ही पीड़ित है, कहने का मतलब है। ठीक है, हाँ हाँ हाँ, सुमन दहिया जी बताएंगी बहुत संक्षेप में।
ये खुद ही कोर्ट के जरिए चक्कर काट रही थी, तो लोगों को क्या न्याय देती।
सुमन दहिया जी, सुमन दहिया जी, ज्ञानवर्धन थोड़ा हमारा भी करिए, रेणु जी को भी बताइए।
जी देखिए, बिल्कुल महिला आयोग, जी जी, देखिए, सरकार ने, मैं ये कहूंगी कि जो भी उसके पीछे लीगली कारण थे, आज सुप्रीम कोर्ट से जो है हम प्रॉपर चुनकर दोबारा से आए हैं, जिसको सरकार ने भी मान लिया है कि हाँ अब यही अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होंगी। तो मैं इस चीज के लिए कहूंगी कि आज हमें फिर से, क्योंकि जो एक गति हमने एक कामों को दे दी थी उसमें रुकावटें जरूर पैदा हुई हैं बीच में, लेकिन अब फिर से उनको उसी पटरी पर लाने के लिए, उन कार्यों के लिए, क्योंकि हम जब थे कुर्सी पर या नहीं थे, हमने जब भी कार्य किया, अब भी कर रहे हैं और आगे भी इसके लिए करेंगे।
चलिए, आपकी बुलेट ट्रेन दौड़ रही है, ठीक है, ठीक है मैडम, सुन लिया सुन लिया। अब वक्त कम है, मैं माफी चाहूंगा, रोकूंगा, बाकी लोगों के पास जाऊंगा। पूनम भटनागर जी बताइए, पुलिस थाने धमकदार है, सरकार का इकबाल धमकदार है, महिला आयोग धमकदार है, फिर भी घटनाएं बरकरार हैं। सब अपना अपना काम कर रहे हैं, बेहतरीन काम कर रहे हैं, लेकिन एक दूसरे की शिकायतें इनके पास आती हैं, उन लोगों की शिकायतें नहीं पहुंच पाती हैं जिनकी पीड़ा है।
देखिए अतुल, नहीं अतुल, ऐसा है, अतुल ऐसा है कि पहले बात तो मुझे बहुत अफसोस होता है रंजीता जी की बात पर, वो इतनी सीनियर होने के बाद भी ऐसे शब्दों का उपयोग कर रही हैं कि हम लोग यहाँ प्रवचन दे रहे हैं। मेरे ख्याल से हम में से कोई भी साधु बाबा नहीं है या साधु ही नहीं है जो यहाँ पे प्रवचन देने आए हैं। हम एक प्रॉपर मुद्दे को डिस्कस करने आए हैं और उसकी गंभीरता को रंजीता को समझना चाहिए।
नहीं, वो मुझे कह रही थी, आप छोड़ दीजिए, आप दिल पर मत लीजिए, वो मुझे कह रही थी।
अगर रंजीता जी नहीं समझ पा रही है तो मैं समझती हूँ वो इस मुद्दे को नहीं समझ पा रही है।
हाँ हाँ,
ठीक है, नहीं नहीं, बिल्कुल। देखिए, आप एक नेशनल टीवी पे बोल रहे हैं, बोलने से पहले 10 बारी सोचना चाहिए कि आप क्या बोल रही हैं। और रही बात आंकड़ों की, ये आंकड़े लेकर आते हैं, इनके पास आंकड़े कहां से होते हैं मुझे पता नहीं, आज तक आंकड़े कभी प्रस्तुत तो इन्होंने किए नहीं।
मुद्दे पर बैठकर हमने किस चैनल पे कौन सी डिबेट की?
लेकिन देखिए, ये मुद्दा सेंसिटिव है, हम कई बार इस बात को कह चुके हैं और आप भी कह चुके हैं। कहीं ना कहीं जहां पे जो सुविधाएं हमें प्राप्त है उसका हम प्रयोग नहीं कर पा रहे हैं, और जो पुलिस कार्रवाई अगर नहीं होती है तो उसको भी ठीक किया जा सकता है, लेकिन हम सबको मिलकर काम करना है। और जहां हम लोग इस तरह की बातचीत में अपना टाइम वेस्ट करते हैं, कहीं ना कहीं हम उसको उपयोगिता में डालें। आज ये विपक्ष में बैठे हैं, ये क्या कर रहे हैं? ये सिर्फ ढूंढते हैं कहाँ पे क्या हो रहा है, कहाँ पे क्या हो रहा है। ये सिर्फ इनका काम ढूंढने का है, इनका काम ये नहीं है कि हम इस चीज को ठीक करें। कैसे करेंगे ये ठीक? यानी हम इनको चुनते रहेंगे और जो सरकार मौजूदा है उसके लिए अगेंस्ट में खड़े रहेंगे। अरे आपका भी तो कुछ फर्ज होगा, आपके साथ भी तो जनता जुड़ी है, आप भी काम करिए ना।
अतुल जी, मुझे लगता है बीजेपी से एक नहीं दो प्रवक्ता बुला रखी है आज आपने।
क्यों नहीं महिलाओं के लिए आप काम करते हैं?
नहीं, वो सामाजिक कार्यकर्ता है, आपको कैसे लग रहा है वो बीजेपी
वो तो ऐसे तिल मिला रही है जैसे मैंने उनकी
ऐसा है रंजीता जी, आपके
के प्रवक्ता हैं?
बीजेपी के खिलाफ कुछ कह दिया हो।
बोलने से ना तो समाज में, देखिए, नहीं, आप अपनी भाषा का रंजीता जी बहुत सोच समझ के आप प्रयोग कीजिए।
नहीं, मुझे एक बात बताइए अतुल जी मुझे ये बताइए, अभी ये कांग्रेस को टारगेट कर रही थी, आप उसको आप ये बोलिए कि बीजेपी के समय में क्या हो रहा है।
आपने आते ही नहीं, आपने आते ही ये बोल दिया, आपने आते ही ये बोल दिया हम प्रवचन दे रहे, यानी हम जितने
आप कांग्रेस में कह रहे हो कि 2 साल पहले
अब लड़िए मत आप
लोग बैठे प्रवचन दे रहे।
यहाँ पे डिबेट नहीं
लोग ऐसे,
क्या बात करती है रंजीता
होती थी।
दो दो का
आप
जी आप?
बैलेंस हम लोगों ने रखा है, दो उनके हैं तो दो आपके भी हैं, ठीक है, समझ जाइएगा मेरी बात तो फिर ठीक है।
अपने खुद के आंकड़े बता दीजिए कि 2 साल पहले इस मुद्दे को लेकर कितनी डिबेट्स हो चुकी हैं।
आप आती थी क्या डिबेट में? आप आती थी क्या?
रंजीता जी ठीक है, अरे पूनम भटनागर जी आप नाराज मत होइए, ठीक है, हम लोग जिस मसले पर
मैं तो आपसे पूछ रही हूँ, आप कितनी बार डिबेट में आती थी? 2010 में थी क्या आप
बिल्कुल आती थी।
बात कर रहे हैं उसी पर रहेंगे
मैं आपको
डिबेट में?
तो वक्त कम है।
YouTube के ऊपर विद डेट आपको लिस्ट दे दूंगी, आप चेक
हाँ
नहीं, लेकिन एक भाषा का प्रयोग, एक
कर सकती है बाकायदा।
ठीक है, नहीं करना चाहिए, किसी को नहीं करना चाहिए।
तमीज होती है बोलने की।
बताइए कुसुम जी, देखिए कितनी संजीदगी से बैठी हैं, सबको सुन रही हैं, इतनी अच्छी बालिका की कविता भी उन्होंने सुनाई थी।
बिल्कुल, आज आप लेके आती, आप लेके क्यों नहीं आई? आप लेके क्यों नहीं आई? आपको लेकर आना चाहिए था ना डाटा।
ठीक है मैडम, आऊंगा आपके पास, अब वक्त कम है, एक एक करके।
मैं लेके आई हूँ जनाब, ये आंकड़े हैं मेरे पास।
ये आंकड़े हैं मेरे पास, मैं सारे आंकड़े लेके आई हूँ मैडम, मैं बिना आंकड़ों की बात नहीं करती कभी भी।
देखिए सुमन दहिया जी आंकड़े नहीं लेकर आई, उनको हमने बताया नहीं था, लेकिन रंजीता जी लेकर आई हैं, पूरे आंकड़े लेकर आई हैं।
दिखाइए ना फिर, दिखाइए।
कुसुम जी बताइए, कुसुम जी आप बताइए, हम अपनी समस्या पर आ जाते हैं। जो दो घटनाएं हैं जिस पर हम जिक्र कर रहे हैं, चर्चा कर रहे हैं, एक बड़ी पुरानी घटना है, एक बेटी 4 बार प्रताड़ित होती है, न जाने किस किस राह से गुजरी होगी, और एक बेटी अपने घर में कैद होने को मजबूर है।
ये लीजिए, देखिए, काइंडली देखिए, अगर इस चैनल पे आप देख सकते हैं तो काइंडली देखिए।
मैं कहता हूं पुलिस थाने भी काम कर रहे हैं, महिला थाने भी काम कर रहे हैं, छोटी मोटी ऊपर नीचे चीजें होती हैं, लेकिन इसमें आखिर सामाजिक भूमिका भी सबसे अहम होती है, उस पर सामाजिक नजरिया रख रही है पूनम जी।
रेणु जी जरा चेक कर लो, शेरवाल जी जरा चेक कर लो इनके डाटे।
सबसे अहम बात यह है कि यह माहौल आखिर किस तरीके से अभी भी बरकरार है। आपके दौर में अच्छा काम हो रहा था, इनके दौर में अच्छा काम हो रहा है, लेकिन घटनाएं तो हमेशा से आती हैं। इसमें सख्ती कहां पर होनी चाहिए? पुलिस के ऊपर सवाल खड़े हो जाते हैं, आयोग पर सवाल खड़े हो जाते हैं। किस तरीके से सुधर सकती है स्थिति और न्याय कितनी तेजी से इसमें मिलना चाहिए, कितनी सक्रियता होनी चाहिए, फोकस हमें इस पर करना चाहिए। कुसुम जी।
जी अतुल जी, जो आपने आज ये क्वेश्चन किए हैं, सबसे पहले तो यहाँ पुलिस की जो कार्रवाई है वो सही समय पर नहीं होती दिखाई दे रही, क्योंकि जब भी इस तरह के कोई भी केसेस आते हैं उसके ऊपर सुनवाई ही नहीं होती है, और जब सुनवाई होती है तो टाइम इतना निकल जाता है और हमारे लोगों को ये कह दिया जाता है, कभी पंचायतों के माध्यम से, कभी पंचों के माध्यम से, कभी सरपंचों के माध्यम से, कि वहां पर ही फैसले कर दिए जाते हैं, वहीं पर उनके मुंह बंद कर दिए जाते हैं और वो जो उनके ऊपर जो कार्रवाई होनी चाहिए थी, पुलिस भी कह देती है कि कहाँ भटकते फिरोगे, रहने दो, आप लोग अपने घर में बैठो, क्योंकि कोई फैसला तो होने वाला नहीं है। आज जो पुलिस का जो रवैया है वो बड़ा ही झूलमुल है और ये जो इस तरह की जो आज सब है कि कानून व्यवस्था जो है पर भी चरमराई हुई है, क्योंकि कानून व्यवस्था का जो डर है वो कहीं दिखाई नहीं है। की घटना है, जहां पर भी इसी तरह एक बेटी को छेड़खानी के दौरान उसको घर में उसके माँ बापों को भी मारा पीटा जाता है, उनके बच्चों को भी मारा पीटा जाता है और बहन बेटियों के साथ अन्याय अत्याचार किए जाते हैं। ये कल की ही घटनाएं हैं।
ये अपने आप में दिखाता है, ये अपने आप में दर्शाता है कि ना सिर्फ यहां पर एक शोधेबाजी है, मंचले की एक हरकत है, बल्कि यहां पर एक दबंग तरीके का पूरा एक प्रारूप भी तैयार किया गया है कि घर वालों को भी पीट देंगे, कोई हमें खौफ नहीं है।
डीजीपी साहब के कहने के ऊपर उनके संज्ञान में लाने के बाद डर नहीं है अतुल जी, कानून का डर नहीं है,
ये साफ तौर पर सवाल खड़े करता है। अब मेरे पास वक्त कम है रेणु जी, मैं फाइनल कमेंट सबसे लूं, उसके पहले मैं चाहूंगा एक छोटी सी प्रतिक्रिया।
किसी तरह का भी खौफ।
आप सत्ता में बैठे, एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप या समाज का साथ लेने की बात, ये तमाम चीजें चलती रहती हैं। अगर ऐसी घटना हुई वहां पर, इसके लिए कितनी कार्रवाई फौरन कर दी गई पुलिस वालों पर, क्योंकि उनके इलाके में जो भी संबंधित वहां के SHO साहब हो, माननीय अधिकारी हो, उनको किस तरीके से टैकल किया गया, क्योंकि कार्रवाई उन पर अगर नहीं तो घटना ऐसे ही।
देखिए, बिल्कुल ठीक बात है अतुल।
बड़ा सामाजिक विषय है और जो ये आप बात कर रहे हैं पॉलिटिकली ना होने की, मैं तीनों साथियों से निवेदन करूंगी कि हम इसको पॉलिटिसाइज ना करें और किसी भी चीज़ को क्रिटिसाइज करने से कोई हल नहीं निकलता। जो हमारे पास ऑप्शन है, जैसे पूनम जी ने कहा एक सामाजिक कार्यकर्ता के नाते, क्रिटिसिज्म कम और ऑप्शंस का यूटिलाइजेशन ज़्यादा करो। वही बात मैं अपने साथियों को कहना चाहूँगी कि हम महिला हैं और अगर हमारी कोई महिला प्रताड़ित होती है, पीड़ित होती है, तो हम सबका दायित्व बनता है कि जिस भी अधिकारी की जहां पर गलती है उसके खिलाफ चले, चाहे वो महिला आयोग है, अगर उनको किसी पुलिस अधिकारी की गलती लगती है तो they have rights to do, they have powers to do and whatever powers they want to use वो यूटिलाइज करें। मतलब क्रिटिसाइज करने के बदले उन ऑप्शंस का इस्तेमाल करें जो उनके पास पावर्स हैं।
तो आप पांचों चारों बाकी चारों साथियों से कह रही हैं कि सब लोग चलें, सब लोग जाएं वहां पर, इस चीज को उठाएं, अगर ऐसे मुद्दा है तो आप आग्रह कर रही हैं ये।
ऐसे ही विपक्षी, मैं अपने साथ मैं ये कह रही हूँ, जब ऐसा, मैं वही बात कह रही हूँ, जब ऐसा किसी महिला पर आता है, बजाय पार्टियों को ब्लेम करने के या सरकार उनकी है, उनकी सरकार में ऐसा नहीं कर रहा, let's not criticise, let's utilise the options what we are getting. सरकार ने, अगर इस सरकार ने चार अगर कोई तरीके निकाले हैं कि जिससे ये क्राइम कम हो, तो उसको हम यूटिलाइज करें बेटरमेंट के लिए, बजाय इसके कहने की कि ये इन्होंने थाना खोल दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, कुछ नहीं होता। Not like this.
नहीं, आपके थानों की शिकायत अगर मिलेगी तो सुमन दहिया जी को बोलने का अधिकार है।
अगर कोई महिला, एक सेकेंड, बिल्कुल ठीक बात है, अगर कोई महिला थाने में ऐसा कोई केस आया, काम नहीं हुआ, तो everybody has right and everybody's duty is this कि वो जाए और उस महिला थाने में उस काम को सॉल्व करे ताकि वो प्रताड़ित महिला सुधरे।
ठीक है, चलिए मैं अब फाइनल कमेंट की तरफ बढ़ूंगा।
तो ये हम सबको मिलके करना है, बजाय इसके कि हम बातें बनाएं।
रंजीता जी कुछ बोलना भी चाह रही है। रंजीता जी, फाइनल कमेंट आपका इस पूरे मसले पर। बाकी तो सारी चर्चाएं एक तरफ हैं, वो होती रहेंगी और बाकी घटनाएं पता नहीं कब रुकेंगी। मेरा सवाल यह है कि आपकी अपनी भूमिका, आपकी अपनी पार्टी की तरफ से भूमिका इसको लेकर अगर दबाव बनाने की भी जरूरत पड़ती है विपक्ष के नाते, तो इस दो प्रकरण को लेकर आपका फाइनल कमेंट।
अतुल देखिए, अतुल, बिल्कुल जहां पे भी महिलाओं के साथ प्रताड़न होता है हमारी पूरी कोशिश होती है कि उन तक पहुंचा जाए और समस्या का हल किया जाए। बात जो अभी बल्लभगढ़ की हम कर रहे थे, बल्लभगढ़ का एक और केस है जहां पे सैटरडे को दोपहर को मार्केट के अंदर लेडी के साथ छेड़छाड़ होती है, उसके बाद लड़कों की सड़क के ऊपर ही पिटाई होती है, एक लड़के को अरेस्ट करके पुलिस के हवाले कर दिया जाता है, 3 फरार हो जाते हैं।
बिल्कुल, मैं इसके बाद मैं इसका जवाब जरूर दूंगी, because मैं नहीं अतुल, क्योंकि मैं वहाँ पे मैंने इस केस के बारे में पता किया, वहाँ की SHO से बात भी हुई मेरी और मैं फिर पूछ के भी आई।
चलिए, लड़के फरार हो गए, रंजीता जी फ्रीज हो गई है, टेक्निकल खामी है,
ये एक ऐसा मसला था कि परिवार में बेटियों के साथ एक परिवार शॉपिंग के लिए मार्केट में आया, उनको कुछ लड़कों ने छेड़छाड़ की। जब पिटाई और लड़ाई झगड़ा हुआ तब बाद में पता चला कि उनका आपस में जानकारी थी बच्चों की और वो चीज़ इस तरह से सॉल्व।
जल्दी से कार्रवाई हुई वहां पर, जानकारी थी। ठीक है, ऐसे भी कई मसले आते हैं समाज में, हम सीधे तौर पर सवाल नहीं कर सकते।
तो इस तरह से हम बजाय इसके कि हम क्रिटिसाइज करें, मैंने अभी भी कहा क्रिटिसिज्म नहीं, ऑप्शंस ढूंढे,
ठीक है, ठीक है मैडम, मैं रोकूंगा आपको, आपको मौका दूंगा फाइनल कमेंट का।
हाँ ठीक है। बाकी अभी चंडीगढ़ के मेहमान हमारे साथ इस वक्त नहीं मौजूद हैं, बाकी जो मेहमान गुरुग्राम से हैं, मैं चाहूंगा पूनम भटनागर जी फाइनल कमेंट आपका। ये दोनों जो प्रकरण है इसको लेकर चाहे आयोग की बात हो, सरकार की बात हो, पुलिस की बात हो, इस पर सक्रियता कितनी और कितनी जल्दी होनी चाहिए? समाज का तो अपना एक अलग नजरिया है।
देखिए, बिल्कुल तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए क्योंकि बच्ची का मामला है और इस तरह की संजीदे जो मामले होते हैं उन पे तुरंत कार्रवाई बनती है और सरकार की जिम्मेवारी भी है क्योंकि प्रेजेंट जिसकी भी सरकार है उसकी जिम्मेवारी बनती है। अगर पुलिस ही कार्रवाई नहीं होती तो हर एक आदमी का फर्ज बनता है उसको करेक्ट करने का, और हर एक आदमी जो भी जिम्मेवारी जिसको मिली है, चाहे वो कमीशन है, चाहे वो सरकार है, चाहे पुलिस विभाग है, चाहे हम जैसे लोग हैं, जो जिम्मेवारी हमें मिली है हमें बखूबी उसको निभाना चाहिए क्योंकि हमें समाज को दुरुस्त करना है, हमें महिलाओं को सेव करना है, हमें उनकी रक्षा करनी है, तो इसमें जितना हो सके।
पूनम जी, लगता है कि आयोग में पुलिस में तालमेल है या कमी है?
नहीं देखिए, प्रेजेंटली तो मैं समझती हूँ कि तालमेल की बहुत ज़्यादा कमी है क्योंकि आयोग के साथ वो सब हो रहा है जो आप अभी सुन भी रहे थे, जैसा कि सुमन जी ने भी कहा कि उनके साथ जो वो कार्य प्रणाली में नहीं बैठ पा रही है, कार्य नहीं कर पा रही है, तो मैं समझती हूँ कहीं ना कहीं तालमेल की कमी है। इसी वजह से कहीं ना कहीं जो इनके पास केसेस भी आते होंगे वो सॉल्व नहीं होते होंगे। तो अगर ये दोनों सिस्टम ठीक हो जाए तो मेरे ख्याल से बहुत सारी समस्याएं महिलाओं की सॉल्व हो सकती है।
ठीक है, बताइए सुमन दहिया जी, फाइनल कमेंट आपका, ये दोनों प्रकरण इसको लेकर आयोग कितना सक्रिय और कितनी सख्ती से काम करेगा? जो भी इसमें अगर पुलिस वाले दोषी हैं या फिर उनकी कोई लापरवाही है, इसको कैसे उजागर करेंगे आप? सरकार से या फिर पुलिस वालों से कैसे तालमेल बिठाएंगे महिलाओं की बेहतरी के लिए? इन दोनों प्रकरण को लेकर आपका फाइनल कमेंट, जो कि कम से कम दिखाई दे आने वाले समय में कि एक्शन हुआ।
अतुल जी, सबसे पहले तो मैं ये कहूंगी कि मुझे यहाँ पहले आने से पहले ये नहीं बताया गया कि यहाँ पर महिला आयोग के कार्यों की समीक्षा हो रही या काम कैसे करना है या उनका क्या तालमेल है।
नहीं, वो तो मुझे नहीं, हाँ नहीं, ऐसा ऐसा है सुमन जी, हाँ सुमन जी, असल में क्या है कि वो मैं अपने हिसाब से पूछ लेता हूं, आपको नहीं बताया गया, टॉपिक वही है, टॉपिक वही है।
अगर इस इश्यू पे ये टॉपिक आज का था तो मेरे ख्याल से मुझे सॉरी मैं आपको इसलिए टोक रही हूँ, नहीं आप देखिए, सबसे पहली बात महिला आयोग अच्छे से, हाँ
हाँ, मेरा ये कहना है कि जो दो बिंदु हैं, जिन दो सवालों पर हम चर्चा कर रहे हैं, दो जो प्रकरण है, उस प्रकरण को लेकर अब अगला स्टेप आपका क्या होगा, मैं ये जानना चाह रहा
नहीं, आप देखिए महिला आयोग के पास, नहीं आप अतुल जी मेरी बात सुनिए, मुझे ये बताइए कि क्या महिला आयोग के पास शिकायत आई हो और महिला आयोग ने उस पर एक्शन ना लिया हो, तब महिला आयोग के ऊपर सवाल उठते हैं।
हूं।
रही बात ये कोई भी व्यक्ति ऐसे सवाल उठाए, ये मैं मानती हूँ कॉन्स्टिट्यूशनल और स्टैट्यूटरी पोस्ट पर सवाल खड़े करना, मैं इसको सही नहीं मानती हूँ।
ठीक है,
रही बात ये आज की डेट में कार्य कौन कर रहा है, सब महिला आयोग कर रहा है। अपनी ड्यूटीज तो बताना दूर, महिला आयोग को क्या करना चाहिए, महिला आयोग के क्या एक्शन होने चाहिए, महिला आयोग को कैसे कार्य करना चाहिए, ये शायद मुझे नहीं लगता कि हमें इन चीजों से किसी की शिक्षा लेने की आवश्यकता है।
ये हम अच्छे तरीके से जानते हैं और बहुत अच्छे तरीके से कर रहे हैं। और तालमेल की बात यह है कि तालमेल जो है, अधिकारी अगर नहीं बनाएंगे तो उसमें आम महिला पीड़ित है, इसमें कोई महिला आयोग या हम अधिकारी पीड़ित नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है।
उसमें महिला को लेकर, महिलाओं के हक को लेकर बात की जाती है।
ठीक है मैडम मैं रोक रहा हूं आपको, मेरे पास और भी मेहमान है, वक्त मेरे पास कम है।
उसके लिए अगर पुलिस प्रशासन कार्य नहीं करेगा तो उसके लिए एक्शन लिए गए हैं।
मेरा सिर्फ इतना सा सवाल है सुमन जी, सिर्फ इतना सवाल है, सिर्फ इतना सवाल है, बल्लभगढ़ और कालावली दोनों घटनाओं जिनका हम जिक्र कर रहे थे उसको लेकर आपका स्टेप क्या होगा?
बहुत से पुलिस अधिकारियों के खिलाफ महिला आयोग ने जो है सस्पेंशन के ऑर्डर भी किए हैं। ये रिपोर्टिंग कहो तो मैं आपको नेक्स्ट।
सुमन जी प्लीज, सुमन जी प्लीज मेरी बात सुने आप।
जी
मेरा सिर्फ इतना सवाल है कि दो जो घटनाएं हैं कालावली और बल्लभगढ़, इन दोनों को लेकर आपका स्टेप क्या होगा, सिर्फ इतना संक्षेप में बता दीजिए।
जी जी बिल्कुल, ये आज मेरे माध्यम में, आपके माध्यम से हमारी नॉलेज में ये दोनों केस से आई है, क्योंकि हमारे पास कोई इसकी रिटर्न कंप्लेंट नहीं आई है। आज ये हमारे उसमें आई है, तो कल ही इसका जो है एसपी से पूरा इंक्वायरी कर ली जाएगी, एक्शन टेकन रिपोर्ट्स जो है दोनों की मांग ली जाएगी और आवश्यकता पड़ी तो महिला आयोग स्वयं जाकर इसमें जो है कार्रवाई करेगा और इसकी पूरी जांच जो है महिला आयोग स्वयं करेगा।
ठीक है, चलिए रिपोर्ट मांगेंगे, आवश्यकता पड़ेगी तो जाएंगे, उसके बाद कार्रवाई भी होगी। बहुत शुक्रिया आपकी, आपने अपनी बात संक्षेप में कहा। रंजीता जी आगे, रंजीता जी बहुत संक्षेप मैडम, वक्त बिल्कुल कम है, बहुत संक्षेप में
अतुल जी, अभी जब मैं बात कंप्लीट कर रही थी, बल्लभगढ़ का ही मैं केस बता रही थी कि सैटरडे दोपहर को छेड़छाड़ होती है, सैटरडे मार्केट में ही एक लड़के को अरेस्ट कर
उसकी डिटेल बता दी है रेणु जी ने, वहां पर मामला जो था वो छोड़ दीजिए, मैं बहुत संक्षेप
पूरा पूरा
लिया जाता है। 3 नहीं,
में छोड़ दीजिए।
मामला बता देती हूँ।
वो डिटेल गलत बताई है ना, वो डिटेल गलत बताई गई है।
अच्छा
मैं ये बता रही हूँ कि आज तक भी आरोपी है, वो लड़कों को आज तक भी अरेस्ट नहीं किया गया है। जब वो लड़की ऑलरेडी धमकी देके जा चुके थे, उसके बावजूद उनके घर के बाहर आग लगाई जाती है, उनके घर के बाहर करंट छोड़ा जाता है।
उसमें 3 लड़के अरेस्ट हो गए हैं, 3 लड़के अरेस्ट हो गए हैं।
अगर आप फरीदाबाद में बैठी है मैम, बिल्कुल साथ लग सकता जो बल्लभगढ़ है, तो अब तक कार्रवाई वहां पे की होती ना, आपका पैशन आपने वहां पे यूज किया होता, आज तक उन बच्चों को वहां पे सुरक्षा प्रदान की होती ताकि उनके घर के बाहर करंट ना छोड़ा जाता और ना ही आग लगाई जाती। और जहां तक रही पूनम भटनागर जी की बात,
रंजीता,
ठीक है, बोल लेने दीजिए।
वो आंकड़े मांग रही थी मैडम, जो 67 रोज छेड़छाड़ का आंकड़ा है वो नेता प्रतिपक्ष जो है नैना चौटाला जी हैं, उन्होंने विधानसभा के अंदर रखा था और विद रिटर्न प्रूफ रखा था। अगर आप आंकड़े चेक करना चाहते हैं तो वहां से चेक कर सकती हैं। मैं बिना आंकड़ों के कभी भी बात नहीं करती हूँ।
ठीक है, ये चेक कर लेंगे, आपने इनको बता दिया, इनको पता नहीं था, ये जाएंगे चेक कर लेंगे। ठीक है, कुसुम जी बताइए, बहुत संक्षेप मैडम।
अतुल जी, मैं भी रंजीता जी की इस बात से सहमत हूं, क्योंकि ये आंकड़े जो हैं ये विधानसभा में दिखाए गए थे, बताए गए थे। लेकिन मैं रेणु जी को एक बात कहना चाहूंगी कि आप जो हवाई योजनाएं जो पार्टी हर बार बनाती है उस पर अमल नहीं होता है, कहीं पर भी धरातल पर वो दिखाई नहीं देता कि जो भी आज आप कह रहे हैं कि हम जो कार्रवाई कर रहे हैं वो वो आंकड़े जो हैं वो कम हुए हैं पहले से, लेकिन कहीं पर भी धरातल में उस चीज का कोई भी ऐसा आंकड़े कम होने की कोई भी प्रतिक्रिया दिखाई नहीं दे रही है। आज बहन बेटियों के साथ उसी तरह से अन्याय अत्याचार बढ़ते जा रहे हैं। आज आए दिन बच्चे घर में बैठने पर मजबूर हो गई हैं। आप कह रहे हो कि बेटियों को पढ़ाओ, बेटियों को कैसे पढ़ाया जाएगा जब बेटियां दुबक करके घर में बैठ जाएंगी, अपनी माँ के आंचल में बैठ जाएंगी।
ठीक है, यानी कुल मिलाकर स्थिति ठीक नहीं है, सिर्फ हवाई बातें। मैडम रोक रहा हूं, माफी चाहूंगा, वक्त नहीं है मेरे पास। बहुत संक्षेप में रेणु जी फाइनल कमेंट कर दीजिए, जो भी बातें हैं कुल मिलाकर सत्ता में आप हैं तो आपकी तरफ जाएंगी, पुलिस आपकी, तंत्र आपका, महिला थाने आपके, ये दोनों घटनाएं कितनी सक्रियता और कितनी सख्ती, कितनी जल्द दिखाई देगी ताकि हम उस पर भी कभी चर्चा कर पाए, आपसे हम बात कर पाए।
देखिए, कभी कभी ऐसे लगता है कि सब्जेक्ट को सिर्फ पॉलिटिकल सोच के साथ आंसर दिया जा रहा है। मैं पुनः आपके चैनल के माध्यम से निवेदन करूंगी कि जो ये स्कीम्स बनी हैं, ये हम और आप भी महिलाएं हैं, हमारी बेटियों, एक सेकेंड, एक सेकेंड, बिल्कुल देखिए, मैंने अभी रंजीता जी ने जो बात करी बल्लभगढ़ की, मैंने स्वयं आशा वहाँ की SHO हैं, उनसे बात करके सारा डिटेल लिया शाम को।
मैडम छोड़ दीजिए स्कीम को, छोड़ दीजिए, मेरी बात देता है, मुझे बता दीजिए इन दोनों घटनाओं पर कितनी जल्दी सख्ती कार्रवाई।
उन्होंने मुझे बताया कि पहले तो हमने उन 3 लड़कों को अरेस्ट किया जिनके साथ इनकी तूतू मैं मैं छेड़छाड़ और बातचीत हुई। 2 अभी रहते हैं, उनको ढूंढा जा रहा है और तुरंत उनको भी पकड़ा जाएगा क्योंकि एक ही ग्रुप है। और दूसरी बात, बाद में जब खुलासा हुआ तो मामला कुछ और निकला। तो कभी कभी हमें इस तरह से पर्दा डाल के बेटियों की बातों को भी समझना होगा क्योंकि हम भी महिलाएं हैं।
ऐसी भी घटनाएं होती हैं।
दूसरी बात, जो बार बार आप कह रहे हैं स्कीम्स फेल है, जो मेरी कुसुम जी ने बोला स्कीम्स फेल होती हैं, धरातल पे नहीं है, अगर आप ठीक समझे तो हम बेटियों को बचाना भी छोड़ देते हैं और पढ़ाना भी छोड़ देते हैं। क्या वो बेहतर स्कीम रहेगी? एक प्रयास है बेटी को बचाने का, बेटी को पढ़ाने का,
ठीक है, चलिए चलिए इस पर बता दीजिए जल्दी से,
तो रेणु जी, आज फिर वो बेटियां
उसमें सभी
इस पर
क्यों घर में बैठ
विपक्षियों के
आप बता
रही हैं, क्यों
सहयोग की
दीजिए कि इस
स्कूल छोड़ छोड़ के आज
आवश्यकता है।
पूरे दोनों मसलों पर कितनी सख्ती से कार्रवाई, बस इतना बता
घर में बैठ रही हैं? अगर बेटियां पढ़ाई
बिल्कुल होगी,
दीजिए। ठीक है,
जा रही हैं,
बल्लभगढ़
कोई
बचाई जा रही हैं, तो वो
की हो चुकी है,
टाइम बाउंड कर रही हैं आप?
सुरक्षित क्यों नहीं है?
बल्लभगढ़ की हो चुकी है।
वो अपने आप को सुरक्षित क्यों नहीं महसूस करती?
मैं और भी इसकी पूरी डिटेल इंक्वायरी कर ले लूंगी और जो आपने दूसरे क्षेत्र की कहा उसके ऊपर सख्त कार्रवाई होगी।
चलिए ठीक है, ठीक है। रेणु जी, रंजीता जी, कुसुम जी, सुमन दहिया जी और पूनम भटनागर जी, आप दोनों, आप सभी मेहमानों का जो है मैं दो बार शुक्रिया करूंगा। इसलिए पहली बार का शुक्रिया इसलिए कि आप 5 महिलाएं यहां पर जो थी उन्होंने मुझे मौका दिया थोड़ा बोलने का, इसलिए बहुत शुक्रिया। और दूसरी बात है सुमन दहिया जी, आपसे भी मेरी उम्मीद रहेगी कि तमाम विषम परिस्थितियों में, और उसके बाद रेणु जी आपसे भी उम्मीद रहेगी कि आपकी सरकार और उसके साथ साथ महिला थाने, तमाम कॉन्सेप्ट, इन सबके साथ ऐसी घटनाएं कम से कम ना हो जिस पर हम बैठकर यहां पर चर्चा करें। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि ऐसी घटनाओं पर हम चर्चा करें, पहली बात। और दूसरी बात यह कि जो घटनाएं अगर हुई हैं तो उस पर कार्रवाई तुरंत होनी चाहिए, सुनिश्चित होनी चाहिए। सिर्फ रिपोर्ट मांग लेना, विजिट कर देना, इससे काम नहीं चलेगा। कार्रवाई होगी, एक्शन होगा, तब जाकर इन मंचलों, शोधों या फिर ऐसे तमाम आपराधिक जो तत्व हैं उन पर लगाम लग पाएगी। नमस्कार।